एक गांव में बूढ़ी अम्मा नामक एक महिला रहती थी। उनके पास एक प्यारी सी बकरी थी, जिसे वह बहुत चाहती थी। बकरी हर रोज घर के बगल में बने खेत में चरने जाती और शाम को घर लौट आती। एक दिन बकरी खेत से वापस नहीं आई। बूढ़ी अम्मा बहुत परेशान हुई और उसे हर जगह ढूंढने लगी। उन्होंने अपने पड़ोसियों से पूछा, लेकिन किसी को भी बकरी के बारे में कुछ पता नहीं था। अंत में वे गांव के बाहर एक जंगल में पहुंची। वहां उन्होंने देखा कि एक भेड़िया बकरी को पकड़ने की कोशिश कर रहा है। बूढ़ी अम्मा ने हिम्मत करके भेड़िए को डंडे से भगाया और बकरी को बचा लिया। बकरी को बचाकर बूढ़ी अम्मा बहुत खुश हुई। वे उसे घर ले आई और उसका ध्यान रखने लगी। गांव के लोग बूढ़ी अम्मा की बहादुरी की प्रशंसा करते रहे। बकरी भी उनकी बहुत आभारी थी और उसने कभी भी अम्मा का साथ नहीं छोड़ा। इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि साहस और प्रेम की कोई सीमा नहीं होती और जब हम किसी की मदद करते हैं तो वह हमेशा हमारे दिल में रहता है। आशा है कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी। एक बूढ़ी अम्मा बूढ़ी अम्मा एक बहुत ही गरीब औरत थी जो एक छोटे से गांव में रहती थी। उनके पास न तो परिवार था और न ही कोई सहारा। वह अपनी रोज की जरूरतें गांव के लोगों की मदद से पूरी करती थीं। उनकी जीवन शैली बहुत ही साधारण थी और वे बहुत संतोषी स्वभाव की थीं। एक दिन गांव में एक बड़ा संकट आया। बाढ़ के कारण सब कुछ बर्बाद हो गया। बूढ़ी अम्मा की झोपड़ी भी इससे अछूती नहीं रही। उस समय उन्हें गांव के लोगों से जो सहायता मिलती थी वह भी कम हो गई, क्योंकि सबको अपने अपने घरों की चिंता थी। बूढ़ी अम्मा को भूखा सोना पड़ा और ठंड में कांपना पड़ा, लेकिन बूढ़ी अम्मा ने हिम्मत नहीं हारी। वे गांव के एक कोने में बैठी और लोगों को अपने अनुभवों से सिखाने लगी। उनकी बातें सुनकर गांव वालों को समझ आया कि जीवन में सहायता और सहयोग कितना जरूरी है। धीरे धीरे गांव वाले फिर से बूढ़ी अम्मा की मदद करने लगे। इस कहानी के माध्यम से हमें ये सीखने को मिलता है कि समाज में सबके लिए जगह होती है और हर व्यक्ति की अहमियत होती है। बूढ़ी अम्मा के ज्ञान और अनुभव ने गांव वालों को एकजुटता और सहयोग की शिक्षा दी। ये कहानी हमें ये भी बताती है कि बुजुर्गों का सम्मान करना चाहिए और उन्हें उपेक्षित नहीं समझना चाहिए। उनका जीवन और अनुभव हमें बहुत कुछ सिखा सकता है।